Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS. Guys, यहाँ पे आपको सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कराई जाती है और हेल्प की जाती है कि आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है। यहाँ पे आपको आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए कुछ फ्री कंटेंट्स प्रोवाइड किए जाते हैं आपकी प्रिपरेशन के लिए। कहाँ पे आपको यूट्यूब playlist में मिल जाएगा। आप यूट्यूब पे जब जाएंगे तो आपको वहाँ पे वेरियस playlist अवेलेबल होंगी, जहाँ पे आपको जो डेली Current Affairs के लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको उनकी प्रॉपर तरीके से playlist अवेलेबल होगी। उसी के साथ साथ आपको मंथली playlist भी मिलेगी Current Affairs की और ईयरली playlist भी मिलेगी। और साथ ही जो Current Affairs डेली बेसिस पे आप लोगों को प्रोवाइड किए जाते हैं उन्हीं की फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पीडीएफ्स भी दी जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। सो गाइज, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा जहाँ से आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप हमारी सारी पीडीएफ्स का एक्सेस ले सकते हैं। और उसी के साथ साथ गाइज, आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस का। आपको, आपके लिए डेली बेसिस पर एनालिसिस किया जाता है और उसकी आप लोगों को playlist प्रोवाइडेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे ही, अलग-अलग पेपर में प्रोवाइडेड है आप लोगों के कन्वीनियंस के लिए G S one, G S two, G S three and G S four की। उसी के साथ साथ आप लोगों के लिए जी एस के अलग-अलग सब्जेक्ट्स की भी playlist अवेलेबल है। इकोनॉमिक्स है जैसे सी सैट की आप लोगों के पास playlist होगी और हिस्ट्री की भी playlist आपको मिल जाएगी जो कि बिल्कुल फ्री होगी, वो आपको यूट्यूब पे ही अवेलेबल होगी। और इन्हीं playlist में साथ ही साथ नए-नए कंटेंट्स भी रेगुलर बेसिस पे ऐड ऑन किए जाएंगे, जिसके लिए आप लोगों को Jha Sir Academy को रेगुलरली फॉलो करना है और अपनी प्रिपरेशन को एनहांस करना है, राइट। और उसी के साथ साथ गाइज कुछ पेड कोर्सेज भी हैं जो आप लोगों के लिए लाए गए हैं Jha Sir Academy for IAS के द्वारा, जो जिन पेड कोर्सेज को झा सर खुद पर्सनली मेंटोर करते हैं, खुद उसको रिलेट करते हैं। जैसे कि जीएस का प्री प्लस मेंस बैच है गाइस, बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है, झा सर खुद तैयारी करवाते हैं, पर्सनल गाइडेंस आपको दी जाती है, प्रॉपर तरीके से आपको अटेंशन प्रोवाइड की जाती है और बिल्कुल बेसिक से आपको तैयारी करवाई जा रही है आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए, राइट। तो आप इन कोर्सेज को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। जैसे कि एक मेंस का भी आंसर राइटिंग का टेस्ट सीरीज बैच चल रहा है और प्रीलिम्स का भी टेस्ट सीरीज कोर्स चल रहा है गाइज, जो आपको हमारी ऐप पे टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाएंगी। टेन थाउजेंड क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी। वो टेन थाउजेंड क्वेश्चंस आपको कहाँ पे अवेलेबल होंगे? Jha Sir Academy for IAS की वेबसाइट पे भी अवेलेबल हैं और हमारा एक ऐप भी है Jha Sir Academy for IAS। आप अगर डालेंगे तो प्ले स्टोर से आपको वो ऐप मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ का एक्सेस भी मिल जाएगा और उसी के साथ साथ इतनी बेहतरीन ऐप है कि आपको वहाँ पे स्टडी टूल्स भी अवेलेबल हैं कि आपकी जो स्टडी है आप उसको ट्रैक कर सकते हैं कि आप कितना टाइम इफेक्टिवली स्टडी कर रहे हैं। तो इस ऐप को गाइस ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा और डाउनलोड कीजिएगा और वेबसाइट भी अवेलेबल है उस वेबसाइट पे भी आप जाके सब कुछ एक्सेस कर सकते हैं जो कि ऐप पे अवेलेबल है, right. So guys, Jha Sir Academy को रेगुलरली फॉलो करते रहिएगा। हेलो एवरीवन, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS। Guys, हम कर रहे हैं साइंस की NCERT क्लास नाइन्थ, और क्लास नाइन्थ की NCERT में हमने लास्ट लेक्चर में अपना चैप्टर सेवन स्टार्ट किया था, डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स, जीवित जीवों में विविधता। कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स जैसे हमें देखने को मिलती है, हमने बात की थी उसके रिगार्डिंग कि हमें बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, हर एक स्पीशीज़ में अलग-अलग तरीके से हमें डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, काफ़ी चीज़ें उनके अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स या काफ़ी चीज़ें अलग हैं, राइट। तो हमने थोड़ा सा बेसिक देखा था क्लासिफिकेशन का, डाइवर्सिफिकेशन का, तो वो थोड़ा सा उसको वापस से रिकॉल करके और अपना आगे का लेक्चर स्टार्ट करेंगे, राइट। तो हमने क्या चीज़ देखी थी कि हमारे सराउंडिंग्स में जो भी पर्सनस हैं, अगर हम अपने फ्रेंड की बात करें तो कुछ ना कुछ हम में डिफरेंसेस हैं, हम बिल्कुल सेम नहीं दिखते, राइट। इवन अगर हम अपने ही सिबलिंग की बात करें तो हम बिल्कुल सेम नहीं दिखते, और अगर मान लीजिए ट्विंस हैं जो सेम दिखते भी हैं तो उनके कुछ ऐसे नेचर या कैरेक्टरिस्टिक्स उनके कुछ ऐसे होंगे जिसकी वजह से वो हमसे डिफरेंट होंगे in one one way और दी अदर, बिल्कुल आइडेंटिकल नहीं होते हैं, ठीक है। तो हमने उस डाइवर्सिटी की बात की कि वो चेंजेस होते हैं, वो अलग-अलग होते हैं। अब हर एक हमें इतने लिविंग ऑर्गेनिजम्स देखने को मिलते हैं कि इतने छोटे से छोटा ऑर्गेनिज्म भी होता है जिसको हम देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है, और इतने बड़े से बड़े ऑर्गेनिज्म भी होते हैं कि बहुत ही ज़्यादा बड़े होते हैं, वो अराउंड हंड्रेड मीटर्स तक के भी हमें देखने को मिलते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, हम उनको ग्रुप करते हैं, जैसे कि उनको क्लासीफाई कर रहे हैं। तो अब हम क्लासिफिकेशन किस बेसिस पे कर रहे हैं, हमने वो बात की थी कि हम पहले एक मेन क्लासिफिकेशन बेसिस बनाते हैं कि हाँ हम इसके बेसिस पे क्लासीफाई करेंगे। जैसे हमने एग्जांपल लिया था कि अगर हम मान रहे हैं कि हम अपीयरेंस के बेसिस पे क्लासीफाई करेंगे तो वो हमारा मेन ग्रुप है। अब वो डिपेंड करता है, मतलब वो इंडिपेंडेंट है किसी भी चीज़ से, क्योंकि हम जो फर्स्ट क्लासिफिकेशन का बेस ले रहे हैं वो हम अपनी मर्जी से ले रहे हैं, मतलब हम कुछ कॉमनैलिटीज़ के बेसिस पे लेते हैं कि अच्छा हम एक काम करते हैं, इनको जो हम क्लासीफाई करेंगे हम इनकी अपीयरेंस के बेसिस पे करते हैं। फिर हमने उसमें सब कैटेगरी भी डाल दी कि अपीयरेंस में भी हम उनके कॉम्प्लेक्शन के बेसिस पे करेंगे। तो ये तो हमने इंडिपेंडेंटली सेट किया है। उसके बाद जो भी चीज़ हम जो पर्सन्स को डिवाइड करेंगे या स्पीशीज़ को, जैसे हम किसी क्लासिफिकेशन पे डिवाइड करते हैं तो वो क्या है, वो डिपेंडेंट हो जाती है, क्योंकि अब हम जो पर्सन्स को डिवाइड करें वो हम कॉम्प्लेक्शन के बेसिस पे कर रहे हैं, तो वो क्या है, वो डिपेंडेंट है उस चीज़ पे, वो क्लासिफिकेशन आगे की, ठीक है। तो हमने ये चीज़ देखी थी कि हम क्लासीफाई किस तरीके से करते हैं कि हम पहले एक ब्रॉड कैटेगरी सेटअप करते हैं और उसके बाद हम उसमें वो क्लासिफिकेशन डालते हैं।
ठीक है, फिर हमने बात की थी जैसे कि अब ये क्लासिफिकेशन, जैसे अगर हम सेल की बात करें तो हमने यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक में डिवाइड किया था कि यूकैरियोटिक कौन सा होता है जिसमें कि जो न्यूक्लियस है वो प्रॉपरली डिफाइंड होता है, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन हमें देखने को मिलती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है, और हमें सेल ऑर्गेनल्स जो हैं वो मेम्ब्रेन बाउंड होते हैं, लेकिन प्रोकैरियोटिक सेल्स में हमें ये चीज़ें देखने को नहीं मिलती। तो बेसिकली क्या है, अब ये जो न्यूक्लियस है इसी से क्या चीज़ें हमें पता चल रही हैं कि वो क्योंकि प्रॉपर तरीके से डिफाइंड है तो वो कुछ स्पेशलाइज्ड फंक्शंस भी परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये हमने एक बेसिस बना लिया सेल को डिवाइड करने का कि हमने यहाँ पे कर दिया eukaryotic cell and prokaryotic cell. तो ये जो न्यूक्लिएटेड सेल है, ये न्यूक्लियस किस तरीके से है उसके बेसिस पे हमने सेल को क्लासीफाई कर दिया। ठीक है, फिर हमने कुछ की बात की थी कि कैसे जैसे प्लांट्स है जो फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करते हैं, अपना फूड खुद बनाते हैं, वो अलग है, तो उनका स्ट्रक्चर, उनका बॉडी डिज़ाइन अलग होगा इन कंपैरिजन टू अगर हम दूसरे ऐसे और स्पीशीज़ ले, ऑर्गेनिजम्स ले, जैसे कि एक एनिमल्स हैं, एनिमल्स क्या करते हैं, वो अपना फूड खुद नहीं बनाते, वो बाहर से लेते हैं, अपना शिकार ढूंढते हैं, अब वो प्लांट्स ग्रास फीड पे फीड करते हैं, तो वो अपना खाना बाहर से लेते हैं, वो अपना खाना खुद नहीं बनाते। तो ऑब्वियस सी बात है, अब एक जो स्पीशीज़ है वो अपना खाना खुद बना रहा है और एक स्पीशीज़ जो है वो खाना बाहर से ले रहा है, वो खुद नहीं बना पा रहा है। तो उसमें क्या है कि उनके बॉडी डिज़ाइन में वो डिफरेंसेस हैं, उनके स्ट्रक्चर में वो डिफरेंसेस हैं। तो ये क्या है, ये बेसिकली एक वो डाइवर्सिटी ही है। उसके बाद हमने बात की थी क्लासिफिकेशन एंड इवोल्यूशन। अब इसमें हमने क्या किया था कि जैसे हम क्लासीफाई कर रहे हैं तो अब ये आ, हमने बेसिस ले लिया क्लासिफिकेशन का, तो अब ये इवोल्यूशन किस तरीके से हो रहा है, मतलब इनकी उत्पत्ति किस तरीके से हो रही है। तो हमने क्या बात की थी कि जो ओल्डर ऑर्गेनिजम्स है, जो पुराने हैं, उनको वो किस तरीके से हैं जो पुराने हैं, कि वो जैसे थे, मतलब स्टार्टिंग में जैसे थे वो ऐसे ही हैं, लेकिन टाइम के साथ, एनवायरनमेंट चेंजेस के साथ हमें क्या चीज़ देखने को मिलती है कि वो चेंजेस होते हैं, उन चेंजेस से ऑल टुगेदर वो स्पीशीज़ चेंज हो जाती है, उसके जो फीचर्स है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो सब चेंज हो जाता है। तो वो एक नया ऑर्गेनिज्म निकल के आ जाता है। तो वो जब एक नया ऑर्गेनिज्म निकल के आया है ऑल टुगेदर, तो उसको हम क्या कहते थे, एक यंग ऑर्गेनिज्म कहते थे। तो इस तरीके से चेंजेस हुए हैं कि कुछ में क्या है, टाइम के हिसाब से, एनवायरनमेंट के हिसाब से चेंजेस होते हुए आए हैं उनके स्ट्रक्चर में, उनके डिज़ाइन में, उनके जीन्स में, जिसकी वजह से वो एक टाइम पे आके ऑल टुगेदर एक डिफरेंट ऑर्गेनिज्म ही बन गया। तो इस तरीके से हमने इवोल्यूशन की बात की थी। ठीक है, इतना हमने अपने लास्ट चैप्टर में कवर किया था। अब हम अपना आगे का चैप्टर स्टार्ट करेंगे, हम आराम से समझेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हैं। ठीक है, तो हमारा टॉपिक है the hierarchy of classification groups, कि अब हमने जो बात की है वो ये की है कि क्लासिफिकेशन हम किस तरीके से करते हैं, किसके बेसिस पे करते हैं, क्या मतलब बेस अपना सेट करते हैं। अब उसकी जो हायरार्की है वो किस तरीके से होगी, हम जो ग्रुप्स बनाते हैं वो किस तरीके से बनाते हैं। जैसे कि हायरार्की क्या है, अगर हम बोलें कि मैंने अभी कहा कि हमने अपीयरेंस सेट कर दी, जैसे हम अगर पीपल ले रहे हैं तो हमने अपीयरेंस ले लिया पहला अपना, अपीयरेंस के बाद उसके बाद हमने क्या किया कि अपीयरेंस में भी हम कौन सा सेगमेंट लेंगे, हम कॉम्प्लेक्शन लेंगे, क्योंकि कि अपीयरेंस में तो कोई भी चीज़ हम ले सकते हैं, हम हाइट ले सकते हैं, हम बॉडी स्ट्रक्चर ले सकते हैं, हम कॉम्प्लेक्शन ले सकते हैं। तो हमने उसमें क्या लिया, हमने उसमें अपीयरेंस के सब हेडिंग में हमने क्या लिया, कॉम्प्लेक्शन। अब वो जो कॉम्प्लेक्शन है उसके बेसिस पे अब क्या है, कॉम्प्लेक्शन में भी हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे कि प्योर वाइट है, विटिश है, ठीक है, थोड़ा सा मॉडरेट है, कैसा है, वो हम अलग-अलग तरीके से, क्योंकि जैसे जैसे हमारे पास क्या है कि सिर्फ हम दो कैटेगरी में भी नहीं डाल सकते कि एक वाइट है एक ब्लैक है, हम नहीं डाल सकते, क्योंकि वाइटिश में भी हमें वेरियस देखने को मिलते हैं कलर, हमें काफ़ी डिफरेंसेस होते हैं, और ब्लैक में भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस होंगे, वेरिएशंस होंगे, तो उसमें हम उसको डाल रहे हैं, वो क्या है उसके बाद की क्लासिफिकेशन हमने कर दी, और उस क्लासिफिकेशन के बाद हम फिर लोगों को उसमें क्लासीफाई कर रहे हैं, तो वो तो ये क्या बन रही है, एक हायरार्की बनती जा रही है। तो अब ये हायरार्की किस तरीके से होती है, हम ग्रुप्स किस तरीके से क्रिएट करते हैं, बेसिकली ये हमारा टॉपिक है। ये मैंने एक सिंपलिस्टिक, सिंपलिस्टिक तरीके से बताया है, राइट। तो अब देखते हैं क्या बताया इन्होंने। Biologists such as Ernst Haeckel, Robert Whittaker and Carl Woese have tried to classify all living organisms into broad categories called kingdoms. अब ये जो तीन बायोलॉजिस्ट हैं इन्होंने अलग-अलग ईयर्स में आ, क्या किया है कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई करने की कोशिश करी है ब्रॉड कैटेगरीज में, कि हम किस तरीके से इनको क्लासिफाई कर सकते हैं। तो इन्होंने उस क्लासिफिकेशन का नाम क्या दिया है, किंगडम्स, ठीक है। The classification of Whittaker proposed has five kingdom, kingdoms. अब जो विटेकर थे, विटेकर ने 1969 में, रॉबर्ट विटेकर, उन्होंने जो अपनी क्लासिफिकेशन दी, जिनको नाम दिया गया था किंगडम्स, उनको उन्होंने क्या कहा कि फाइव किंगडम्स होते हैं। कौन कौन से हैं? पहला है मोनेरा, ठीक है, सेकंड है प्रोटिस्टा, मतलब मोनेरा, उसके बाद आते हैं प्रोटिस्टा, फिर आते हैं fungi, then Plantae and Animalia, and it is widely used. इन्होंने जो किंगडम्स दिए, पांच किंगडम्स दिए, मतलब एक क्लासिफिकेशन दी, तो उन्होंने ये पांच नेम दिए उसको, और ये बहुत ज़्यादा यूज़ भी किया जाता है।
These groups are formed on the basis of their cell structure, mode and source of nutrition and body organization. अब ये जो ग्रुप्स बनाए उन्होंने, पांच ग्रुप्स बनाए ना, बेसिकली उन ग्रुप्स का ही तो नाम किंगडम दिया है। तो ये जो पांच ग्रुप बनाए हैं उन्होंने किसके बेसिस पे बनाए कि उनका सेल स्ट्रक्चर किस तरीके का है, ठीक है, उनका मोड क्या, मतलब वो अपना न्यूट्रिशन कहाँ से ले रहे हैं और किस तरीके से ले रहे हैं, और उनका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से, मतलब उनका बॉडी का स्ट्रक्चर कैसा है, डिज़ाइन किस तरीके का है, उसके बेसिस पे उन्होंने ये पांच ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, पांच इन्होंने किंगडम्स बना दिए। The modification was introduced by dividing the Monera into Archaebacteria और आर्किया एंड यूबैक्टीरिया और बैक्टीरिया is also in use. अब एक मॉडिफिकेशन इसमें जो किया उसके बाद 1977 में कार्ल वॉइसम ने, तो इन्होंने एक मॉडिफिकेशन दिया। इन्होंने क्या किया, जो मोनेरा है उसको भी इन्होंने फर्दर डिवाइड कर दिया, मतलब उसमें इन्होंने फर्दर क्लासिफिकेशन कर दी किस तरीके से कि मोनेरा के अंदर हमें आर्कियो आर्के बैक्टीरिया देखने को मिलता है और you bacteria देखने को मिलता है, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में हम कह सकते हैं आर्के और बैक्टीरिया, उसमें इन्होंने फर्दर क्लासिफिकेशन कर दी, वो भी काफ़ी ज़्यादा यूज में हमें देखने को मिलता है। Further classification is done by naming the subgroups at various levels as given in the following scheme. अब उसके बाद क्या हुआ, अब ये जो किंगडम्स बना दिए उन्होंने, ये मतलब ग्रुप्स बना दिए अब ये पांच। अब इन पांच ग्रुप्स में भी हमें सब ग्रुप्स हमने देखे कि हर लेवल पे उनके जो सब ग्रुप्स हैं उनको नेमिंग दी गई, मतलब उनका नाम सेट किया गया। कैसे कि जैसे एक किंगडम है, ठीक है, उसके बाद किंगडम के बाद उन्होंने क्या नाम रखा नेक्स्ट स्टेज का, फाइलम या फिर डिवीजन। फाइलम रखते थे जब एनिमल्स की बात कर की जा रही है, और डिवीजन बोलते थे जब प्लांट्स की बात की जा रही है, प्लांट्स का डिवीजन हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट लेवल पे रखा क्लास, कि वो कौन सी क्लास से बिलोंग कर रहा है। नेक्स्ट लेवल पे रखा ऑर्डर, कि उस क्लास में उसका ऑर्डर कौन सा है। नेक्स्ट में है फैमिली, कि वो किस फैमिली से बिलोंग कर रहा है। अब उस, उस ऑर्डर में है तो वो कौन सी फैमिली से बिलोंग कर रहा है। नेक्स्ट है जीनस, मतलब जैसे हम कह देते हैं ना कि जाति, कौन सी जाति से आता है, ठीक है, कौन से जीनस से आ रहा है। नेक्स्ट है स्पीशीज, कि मेन वैसे उसकी प्रजाति कौन सी है, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया, ये एक स्कीम है जो उन्होंने एक एग्जाम्पल के तौर पे बताई है कि ऐसे वेरियस लेवल्स पे क्या किया उन्होंने, एक नेमिंग कर दी, सब ग्रुप्स की नेमिंग कर दी, ठीक है। अब ये जो नेमिंग है इन्हीं के अंडर अंडर उन्होंने नेम्स डालने फिर शुरू कर दिए कि कौन सी स्पीशीज, कौन सा ऑर्गेनिज्म किस में आएगा, ठीक। दस, by separating organisms on the basis of a hierarchy of characteristics into smaller and smaller groups, we arrive at the basic unit of classification, which is a species.
अब उन्होंने जब ऑर्गेनिजम्स को सेपरेट किया हायरार्की में, तो उन्होंने छोटे से छोटे ग्रुप में उनको बांटते चले गए, जैसे किंगडम है, फिर फाइलम या डिवीजन आ गया, क्लास आ गई, ऑर्डर आ गई, फैमिली आ गई, जीनस आ गई, एंड एंड में हमने क्या बात की, स्पीशीज़ आई। तो उन्होंने क्या चीज़ रखी कि जो बेसिक यूनिट है क्लासिफिकेशन की वो क्या है, स्पीशीज़। मतलब स्पीशीज़ से ज़्यादा फर्दर उन्होंने डिवाइड नहीं किया, फर्दर डिवाइड नहीं हो पाया, ठीक है। तो स्पीशीज़ क्या है, स्मॉलेस्ट जो ग्रुप बन पाया वो बना species. So what organisms can be said to belong to the same species. अब कौन से ऑर्गेनिज्म ऐसे जो उसी सेम स्पीशीज से बिलोंग करते हैं, अब हम उसमें इस तरीके से भी रिलेट कर सकते हैं। Broadly a species include all organisms that are similar enough to breed and perpetuate. Species क्या होती है, स्पीशीज के अंदर वो सारे ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं जो, अ, एक दूसरे से सेम लगते हैं, मतलब सेम से हैं किस मामले में कि वो एक दूसरे के साथ ब्रीड कर सकते हैं, परपेचुएट कर सकते हैं, ठीक है, ब्रीडिंग हो सकती है उनमें। The important characteristics of the five kingdoms of Whittaker are as follows. अब ये तो इन्होंने क्या एक शॉर्ट फॉर्म में बता दिया कि किंगडम्स थे, फिर उसके बाद अदर अदर डिवीजन करी किस तरीके से। अब, अब हम पढ़ेंगे कि जो विटेकर ने ये जो पांच किंगडम्स दिए, मोनेरा, प्रोटिस्टा, ठीक है, अ, ये जो पांच किंगडम्स हैं, उन पांच किंगडम्स को उनकी क्या इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है कि उन्होंने किस तरीके से डिवाइड किया, कि ये नेम क्यों रखा, इस तरीके से डिवाइड क्यों किया, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स रखी है, किस तरीके से है, तो वो हम डिटेल में देखेंगे। So let's start with Monera. जो उन्होंने फर्स्ट किंगडम दिया था क्या था वो, मोनेरा। तो मोनेरा क्या था? These organisms do not have a defined nucleus और organelles, nor do any of them show multicellular body designs. अब मोनेरा कौन से हैं? मोनेरा के अंदर अंडर वो ऑर्गेनिजम्स रखे जो कि हम कह सकते हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स है, मतलब कि जिनका न्यूक्लियस डिफाइंड नहीं है, ऑर्गेनल्स डिफाइंड नहीं है। डिफाइंड ना होने का क्या मतलब है कि मेम्ब्रेन नहीं देखने को मिलती हमें, ठीक है, वो मेम्ब्रेन एनक्लोज्ड नहीं है, और जो मेम्ब्रेन एनक्लोज नहीं है that means अनडिफाइंड है, उनको हम क्या नाम देते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल्स। और उसी के साथ साथ उनमें कोई भी मल्टी सेलुलर बॉडी डिज़ाइन, अ, देखने को नहीं मिलता। मल्टी सेलुलर बॉडी डिज़ाइन नहीं है, दैट मीन्स सिंगल सेलुलर है वो, मतलब यूनिसेलुलर बॉडी है, ठीक है। तो हमने क्या देखा, प्रोकैरियोटिक सेल है और यूनिसेलुलर है। On the other hand they show diversity based on many other characteristics. अब उनकी जो डाइवर्सिटी है, विभिन्नता है, वो दूसरी दूसरी उनकी विशेषताओं में आती है। Some of them has cell walls while some do not.
अब कुछ में सेल वॉल्स हैं और कुछ में नहीं हैं। अब ये हमने क्या बात की थी, सेल वॉल्स अगर हम देखें तो किस में होती है, सिर्फ प्लांट्स में होती है, एनिमल्स में सेल वॉल नहीं होती, सिर्फ प्लांट्स में हमें देखने को मिलती है। Of course having और not having a cell wall has very different effects on body design here from having और not having a cell wall in multicellular organisms. तो अब सेल वॉल है या नहीं है उसका बॉडी डिज़ाइन पे बहुत एक अलग इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। जिससे कि जैसे हम कहें कि एक, अ, सेल वॉल है या नहीं है, मतलब एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में है या नहीं है, या फिर अब यहाँ पे हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात करें तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में सेल वॉल है या नहीं है, तो बहुत ज़्यादा उस पर इफेक्ट पड़ता है, मतलब डिफरेंस हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसमें अब क्या किया इन्होंने कि डिवाइड कर दिया और कि सेल वॉल है और सेल वॉल नहीं है। The mode of nutrition of organisms in this group can be either by synthesizing their own food, मतलब कि प्लांट्स हो गए जो फोटोसिंथेसिस परफॉर्म कर रहे हैं, that is autotrophic, and getting it from the environment, मतलब कि heterotrophic. The group includes bacteria, blue green algae और साइनोबैक्टीरिया एंड माइकोप्लाज्मा। तो इस ग्रुप में हम नेमिंग करें तो क्या आएँगे, बैक्टीरिया, क्योंकि हमने ये भी बात की थी मोनेरा में जो वॉइसे थे उन्होंने किस तरीके से इसको फर्दर डिवाइड किस तरीके से किया था, बैक्टीरिया पे, आर्के बैक्टीरिया एंड यू बैक्टीरिया। तो इसके अंदर बैक्टीरिया आता है, ब्लू ग्रीन एल्गी आता है, साइनोबैक्टीरिया आता है एंड माइकोप्लाज्मा आता है। तो क्या क्या चीज़ें हैं, कौन कौन सा ग्रुप, मतलब ये ग्रुप किस तरीके का है जिसमें यूकैरियोटिक सेल होंगे, होंगे, ठीक है, और यूनिसेल्यूलर होंगे। अब उसमें इन्होंने क्या किया कि कुछ में सेल वॉल होगी और कुछ में सेल वॉल नहीं होगी। सेल वॉल होगी तो क-, का क्या मतलब है कि प्लांट्स पक्का होंगे, क्योंकि प्लांट्स के अंदर ही सिर्फ सेल वॉल देखने को मिलती है। अब प्लांट्स हैं तो क्या होंगे, वो कुछ फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करेंगे, और लेकिन कुछ प्लांट्स ऐसे भी होते हैं जो फोटोसिंथेसिस परफॉर्म नहीं करते, और कुछ क्या होंगे दूसरे स्पीशीज जिनमें कि सेल वॉल नहीं है, तो उनमें सेल वॉल नहीं है तो वो क्या होंगे, वो हेटेरोट्रॉफ्स भी हो सकते हैं। मतलब कुछ ऑटोट्रॉफ्स होंगे और कुछ हेटेरोट्रॉफ्स होंगे, राइट। तो ये है हमारा मोनेरा। फिर सेकंड किंगडम हमारा क्या था, प्रोटिस्टा। अब प्रोटिस्टा, अ, में कौन सा ग्रुप इंक्लूडेड है? This group includes many kinds of unicellular eukaryotic organisms. अब मोनेरा में हमने कौन से देखे थे, प्रोकैरियोटिक यूनिसेलुलर या फिर यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स। अब प्रोटिस्टा में भी यूनिसेलुलर तो है लेकिन यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स है, कि जो यूनिसेलुलर में ही हमने क्या ले लिया कि एक यूकैरियोटिक है और एक प्रोकैरियोटिक है। तो प्रोकैरियोटिक वाले कौन से ग्रुप में आ गए, मोनेरा में, और यूकैरियोटिक वाले कौन से ग्रुप में आ गए, प्रोटिस्टा में।
Some of these organisms use appendages, appendages such as hair-like cilia or whip-like flagella for moving around. Their mode of nutrition can be autotrophic or heterotrophic. Examples are unicellular algae, diatoms and protozoans. अब इसमें कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपेंडेजेस यूज करते हैं, जैसे कि हमने बात की थी ना सीलिया की, सीलिएटेड, अ, जो हम बात कर रहे थे, सीलिएटेड हमने एपिडर्मिस वाले में बात की थी, एपिडर्मल सेल्स में। तो ये जो सीलिया था ये क्या था, जैसे हमने नोज़ की बात की थी कि हमारी नोज़ में जो हेयर्स होते हैं उन्हीं को हम क्या कह रहे हैं, हेयर लाइक। वो सीलिया वो एक ऐसी लेयर है जिसमें कि हेयर्स हैं जो कि डस्ट पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेते हैं, ठीक है। या फिर विप लाइक फ्लैजेला जो कि, अ, मूविंग, मूव करने में, घूमने में इधर उधर उसमें हेल्प करती है। तो इन, ये भी इस तरीके के ऑर्गेनिजम्स, मतलब इस ग्रुप में हैं, प्रोटिस्टा में इस तरीके के ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि अपेंडेजेस जैसे कि ये सीलिया है या फ्लैगेला है उनको यूज़ करते हैं। और इसमें जो न्यूट्रिशन है, इनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन वो सेम है, हेटेरोट्रॉफिक भी हो सकता है, मतलब जो खुद अपना खाना बनाते हैं, और ऑटो, सॉरी, ऑटोट्रॉफिक भी हो सकता है जो खुद अपना खाना बनाते हैं, और हेटेरोट्रॉफिक भी हो सकता है जो दूसरों से लेते हैं, राइट। और इनके एग्जाम्पल्स हमने कर ही लिए, क्या है, unicellular algae, diatoms and protozoans. फिर हमारा थर्ड जो, अ, किंगडम है वो है fungi. These are heterotrophic eukaryotic organisms. अब जो मोनेरा और प्रोटिस्टा की हमने बात की थी उसमें हमने मोड ऑफ न्यूट्रिशन में क्या देखा था कि ऑटोट्रॉफ्स भी और हेटेरोट्रॉफ्स भी हैं, लेकिन फंगी कौन से हैं जो सिर्फ और सिर्फ हेटेरोट्रॉफिक हैं, मतलब कि वो अपना खाना खुद नहीं बनाते, they feed upon other species या अदर थिंग्स, ठीक है, मतलब दूसरे के खाने पे फीड करते हैं, वो अपना खाना खुद नहीं बनाते। और यूकैरियोटिक है, मतलब डिफाइंड न्यूक्लियस है, तो वो कौन से हैं, वो फंगी के ग्रुप में आ जाते हैं। Some of them use decaying organic material as food and are therefore called saprotrophs. कि जो जैसे डिकम्पोजर्स होते हैं ना कि, अ, डिकेइंग ऑर्गेनिक मटेरियल है उसका, अ, यूज़ करते हैं, जिनको हम डिकम्पोजर्स कह देते हैं, तो वो भी इस ग्रुप में आते हैं जिनको हम क्या कहते हैं normally saprotrophs. Others require a living protoplasm of a host organism for food. They are called parasites. Parasites कौन से होते हैं जो किसी के, अ, ऊपर चढ़ के मतलब अपना खाना लेते हैं, किसी के ऊपर डिपेंड होते हैं, ठीक, तो उनको पैरासाइट्स मतलब कि इसमें क्या आ गए, हिट्रोट्रॉफ्स भी आ गए, मतलब क्या है बेसिकली यूकैरियोटिक सेल होगा, ऑर्गेनिज्म होगा, उसमें हिट्रोट्रॉफ्स, सैप्रोट्रॉफ्स और पैरासाइट्स तीनों ही किसमें आएँगे, फंगी में आएँगे। Many of them have the capacity to become multicellular organisms at certain stages in their lives. अब क्या है कि इनके अंदर कैपेसिटी होगी कि ये किसी ना किसी स्टेज पे आगे जाके मल्टी सेलुलर बन सकते हैं। दैट मीन्स कि इसमें यूनिसेलुलर भी आएँगे। They have cell walls made of a tough complex sugar called chitin. Cell walls होती है इनमें, इतना पता चल गया, सेल वॉल्स तो होती ही है। Examples are yeast, moulds and mushrooms. ठीक है, तो फंगी कौन से होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं। उसके बाद हिट्रोट्रॉफ्स, सैप्रोट्रॉफ्स और पैरासाइट्स वो भी इसी में आते हैं। और दूसरा ये कौन से होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, जिनकी ये कैपेसिटी होती है कि वो आगे जाके मल्टी सेलुलर बन जाएँगे। ठीक है, और इनके पास सेल वॉल्स होती है, मतलब कि प्लांट की ही स्पीशीज बेसिकली होगी। ठीक है, क्योंकि इन, इनके पास सेल वॉल्स है और वो हमने क्या पढ़ी थी, सिर्फ प्लांट सेल्स के पास होती है, प्लांट्स के पास होती है। Some fungal species live in permanent mutually dependent relationships with blue green algae और cyanobacteria. Such relationships are called symbiotic. अब जो कुछ ऐसी फंगल स्पीशीज़ होती हैं जो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होती हैं, मतलब कि किसी ना किसी चीज़ के लिए, चाहे खाने के लिए, चाहे वर्किंग के लिए या सर्वाइवल के लिए, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होती हैं। ठीक है, मतलब एक दूसरे की हेल्प करती हैं। तो उनमें वो जो रिलेशनशिप होता है, जैसे कि अगर हम बात करें कि ब्लू ग्रीन एल्गी के साथ रिलेशनशिप होता है साइनोबैक्टीरिया के साथ, तो उसको हम कहते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। जैसे कि the symbiotic life forms are called lichens. We have all seen lichens as the slow growing large coloured patches on the bark of trees. कि मतलब जो पेड़ होता है, ठीक है, पेड़ की छाल पे, बार्क ऑफ अ ट्री, पेड़ की छाल पे बड़े बड़े कलर्ड पैचेस होते हैं, वो क्या होती है, वो लाइकेंस होते हैं जो धीरे धीरे ग्रो करती रहती है। तो ये जो सिम्बायोटिक लाइफ फॉर्म है इसको हम क्या कहते हैं, लाइकेंस कहते हैं। और ये भी क्या आते हैं किसके अंडर, इसी ग्रुप में आते हैं, इसी किंगडम में, फंगी में। फिर नेक्स्ट है हमारा ग्रुप प्लांटी, मतलब कि प्लांट्स का। These are multi cellular eukaryotes with cell walls. अब ये क्या आ गए, अब आ गया मल्टी सेलुलर, ठीक है, मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स। अब मोनेरा में क्या था, यूनिसेलुलर थे लेकिन प्रोकैरियोट्स थे। फिर प्रोटिस्टा में यूकैरियोट्स आ गए लेकिन यूनिसेलुलर के साथ आया।
ठीक है, उसके बाद फंगी में यूकैरियोट्स ही हैं लेकिन मिक्स आ गया कि यूनिसेलुलर है लेकिन आगे जाके मल्टी सेलुलर बन जाएगा, तो मिक्स ले लिया उन्होंने। और उसके बाद प्लांटी में क्या है, यूकैरियोट, यूकैरियोटिक हैं लेकिन मल्टी सेलुलर हैं, और क्योंकि प्लांट्स है तो उनके पास सेल वॉल होगी। They are autotrophs and use chlorophyll for photosynthesis. ये चीज़ तो बताने की ज़रूरत नहीं है, पता है प्लांट्स ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, वो अपना खाना खुद बनाते हैं फोटोसिंथेसिस से। Thus all plants are included in this group since plants and animals are most visible forms of the diversity of life around us. कि अगर हम अपनी सराउंडिंग्स में देखें तो हम किस तरीके से डिफाइन करेंगे प्लांट्स एंड एनिमल्स, तो उसमें यहाँ पे सारे प्लांट्स के प्लांट्स ही इस ग्रुप में आ जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा एनिमेलिया। एनिमेलिया कौन से होंगे, जो एनिमल्स आ जाएंगे इसमें बेसिकली, ठीक है। So these organism include all organisms which are multicellular eukaryotes without cell walls. अब हमने बात की थी सेल वॉल सिर्फ प्लांट्स में होते हैं, तो एनिमल्स में सेल वॉल तो होती नहीं है, लेकिन ये मल्टी सेलुलर होते हैं और यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है। मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स लेकिन इनमें सेल वॉल नहीं होती। और ये कौन से होते हैं, अब एनिमल्स खुद तो खाना बनाते नहीं है, तो एनिमल्स कौन होते हैं, हिट्रोट्रॉफ्स, ठीक है। तो ये थे विटेकर के बेसिस पे जो उन्होंने अपने पांच किंगडम दिए थे, उन, उन्होंने किस तरीके से कैरेक्टराइज किया था, क्लासिफिकेशन उन्होंने किस तरीके से की थी, कि आ, मतलब कैसी कैसी कैरेक्टरिस्टिक्स हमें देखने को मिली इन पांच किंगडम्स में, राइट। तो अब देखो ये इन्होंने दिया हुआ है चार्ट, ये विटेकर के फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है। ऑर्गेनिजम्स लिया सबसे पहले, ऑर्गेनिजम्स में अब उन्होंने क्या किया कि प्रोकैरियोटिक होगा या फिर यूकैरियोटिक होगा। प्रोकैरियोटिक कौन सा होगा, जिसमें कि न्यूक्लियस डिफाइंड या ऑर्गेनल्स, सेल ऑर्गेनल्स डिफाइंड नहीं है, मतलब कि मेम्ब्रेन नहीं होगी, और यूकैरियोटिक जिसमें कि डिफाइंड होगा। तो प्रोकैरियोटिक में हमने सिर्फ एक ही पढ़ा था, प्रोकैरियोटिक में एक कौन सा पढ़ा था हमने, मोनेरा। अब प्रोकैरियोटिक में भी मोनेरा क्या था, सिर्फ यूनिसेलुलर था, तो प्रोकैरियोटिक में यूनिसेलुलर होगा कौन सा है, मोनेरा। लेकिन अब जो बाकी के चार हमने किंगडम पढ़े थे, प्रोटिस्टा, फंगी, प्लांटी और एनिमेलिया, वो चारों ही यूकैरियोटिक थे और कोई यूनिसेलुलर था, कोई मिक्स था, कोई मल्टीसेलुलर था। तो हमने किसमें इसको फिर किसमें डिवाइड किया, यूकैरियोट्स को यूनिसेलुलर एंड मल्टीसेलुलर। अब यूनिसेलुलर में हमने सबसे पहले क्या देखा, प्रोटिस्टा, ठीक है, यूनिसेलुलर प्रोटिस्टा था, क्योंकि फंगी क्या थे जो कि आगे जाके मल्टीसेलुलर बन जाएंगे, ठीक है। तो वो क्या हो गए मल्टीसेलुलर में, फिर हमने क्या डाला, with cell wall and without cell wall. Without cell wall तो हमें पता है कि मल्टी सेलुलर है, यूकैरियोटिक है, विदाउट सेल वॉल एनिमेलिया होगा। अब विद सेल वॉल में कौन सा आएगा, एक तो वो जो फोटोसिंथेसिस परफॉर्म नहीं करते, क्योंकि हमने फंगी में क्या पढ़ा था कि ये मल्टी सेलुलर हो जाएंगे एक टाइम पे, लेकिन वो क्या है, हिटरोट्रॉफ्स हैं, हिट्रोट्रॉफ्स, सैप्रोट्रॉफ्स, पैरासाइट्स, ये सब हैं। तो विदाउट, अ, इनके पास ये क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस परफॉर्म नहीं करते, लेकिन इनकी, इनके पास सेल वॉल होती है। तो जिनको जो फोटोसिंथेसिस परफॉर्म नहीं करते but have a cell wall, वो कौन से हैं, फंगी। और जो सेल वॉल होती है और फोटोसिंथेसिस भी परफॉर्म करते हैं वो कौन सी है, प्लांटी। ठीक है, तो इस तरीके से इन्होंने क्या कर दिया, इसको एज अ डायग्राम एक क्रक्स फॉर्म में बता दिया। अब हम बात करेंगे, क्योंकि अब क्या बताया था कि भाई हमें अगर हम, अ, लाइफ फॉर्म्स की डाइवर्सिटी की बात करते हैं कि हमारे सराउंडिंग्स में हमें कौन-कौन सी लाइफ फॉर्म्स देखने को मिलती है, अगर हम बोलें तो मेनली हम बात करते हैं प्लांट्स एंड एनिमल्स की ही। तो इसीलिए यहाँ पे भी, अ, ब्रॉड बेसिस पे कि अगर हम सब क्लासिफिकेशन की भी बात करें तो उसमें इन्होंने क्या किया हुआ है, फर्दर क्लासिफिकेशन में प्लांट्स एंड एनिमल्स को ही, अ, क्लासीफाई किया हुआ है, मतलब कि प्लांटे किंगडम और एनिमेलिया किंगडम को ही इन्होंने इलेबोरेट किया हुआ है। तो सबसे पहले हम देखेंगे प्लांटे किंगडम के बारे में कि उसको किस तरीके से फर्दर क्लासीफाई किया हुआ है। अब प्लांटे किंगडम कौन सा है, प्लांट्स, नाम से पता चल रहा है प्लांट्स आएँगे, प्लांट्स हैं तो क्या होते हैं, ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, ठीक है, और प्लांट्स में सेल वॉल होती है। और उसके अलावा क्या चीज़ थी, ये मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है, multi cellular eukaryotic organisms. So the first level of classification among plants depends on whether the plant body has well differentiated distinct parts. कि जो फर्स्ट लेवल है क्लासिफिकेशन का प्लांट में वो किसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो जो उनकी प्लांट बॉडी है उसके वेल डिफरेंशिएटेड डिस्टिंक्ट पार्ट्स है या नहीं है। मतलब कि जो पार्ट्स हैं वो क्या होंगे कि हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि ये, ये वाला पार्ट है। जैसे हम अगर बात करें कि स्टेम्स है, रूट्स है, लीव्स है, ठीक है, तो अगर हम इस तरीके से डिवाइड करेंगे कि कौन से प्लांट्स ऐसे हैं जिनके जो पार्ट्स हैं वो प्रॉपर तरीके से हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं देख के कि हाँ ये, ये वाला पार्ट है, ये, ये वाला पार्ट है। The next level of classification is based on whether the differentiated plant body has special tissues for the transport of water and other substances. अब उसके बाद अब हमने कर दिया कि जो किसमें प्रॉपर वेल डिफ्रेंसिएशन है और किसमें नहीं है। अब उसके बाद हम जब फर्दर डिवाइड करेंगे, क्लासीफाई करेंगे, तो हम कैसे करेंगे कि अब डिफ्रेंशिएटेड प्लांट बॉडी तो है, अब क्या उनके पास ऐसे स्पेशल टिश्यूज़ हैं कि वो वाटर को या अदर सब्सटेंसेस, जैसे हमने बात की थी ना जाइलम एंड फ्लोइम की, कि जाइलम क्या करता है, वाटर एंड मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है, और फ्लोइम क्या करता है, फूड को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है, कि उसके पास ऐसे स्पेशलाइज्ड टिश्यूज़ हैं या नहीं है, मतलब जाइलम और फ्लोइम टिश्यूज़ हैं या नहीं है। Further classification looks at the ability to bear seeds and whether the seeds are enclosed with within fruits. अब उसके बाद हम ले सकते हैं कि फर्दर क्लासिफिकेशन कि अब क्या इनके पास वो एबिलिटी है कि ये सीड्स बियर कर सकते हैं, मतलब कि इन पे क्या होंगे कि बी वो आ जाएगी, सीड्स कहते हैं ना कि बीज आ जाएगा। और उसके बाद हम क्या करेंगे कि जिन पे बीज आएगा क्या अब वो उन उस पे हमें फल देखने को मिलेगा कि उस पे फ्रूट आएगा, फल आएगा उस पे या नहीं आएगा। तो इस तरीके से इन्होंने थोड़ा सा बताया कि हम प्लांटे में इस तरीके से क्लासिफिकेशन कर सकते हैं one by one level after another. तो इन्होंने उसके बेसिस पे जब क्लासीफाई किया तो उसमें हमें कुछ देखने को मिले टाइप्स, ठीक है, जो ग्रुपिंग की इन्होंने। तो कौन सा है पहला, थैलोफाइटा। थैलोफाइटा में कौन से प्लांट्स आते हैं? Plants that do not have well differentiated body design fall in this group. अब सबसे पहले क्लासिफिकेशन, अब ध्यान रखना कि हमने मेनली फोर क्लासिफिकेशन की है, ठीक है। पहला डिफरेंशिएटेड पार्ट्स हैं या नहीं है, दूसरा स्पेशल टिश्यूज़ जैसे जाइलम एंड फ्लोइम है या नहीं है, तीसरा सीड्स बियर करता है या नहीं, और चौथा फ्रूट्स उस पर आते हैं या नहीं आते। तो पहला अब थैलोफाइटा कौन से हैं जिसमें वेल डिफरेंशिएटेड, जो पहला क्लासिफिकेशन है तो वो क्या है, वेल डिफरेंशिएटेड पार्ट्स नहीं है, ठीक है, हमें पार्ट्स डिफरेंशिएट हम नहीं कर सकते। The plants in this group are commonly called algae. तो जो इस ग्रुप में है कि वेल डिफरेंशिएट हम प्रॉपर तरीके से नहीं कर सकते डिफरेंशिएशन पार्ट्स में, उनको हम क्या कहते हैं, algae. These plants are predominantly aquatic. अब ये वाले जो प्लांट्स होते हैं ये ज़्यादातर एक्वेटिक होते हैं, मतलब कि जो पानी में रहते हैं। Examples are Spirogyra, Ulothrix, Cladophora, Ulva and Chara, ठीक है, ये इसके एग्जाम्पल्स है। तो ये क्या है, थैलोफाइटा। सिर्फ एक चीज़ याद रखना है कि वेल डिफरेंशिएटेड पार्ट्स नहीं होते और ये एक्वेटिक में होते हैं ज़्यादातर, ठीक है। नेक्स्ट है ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा को हम क्या कहते हैं, these are called the amphibians of the plant kingdom. उभयचर कहा जाता है उनको, प्लांट किंगडम के उभयचर, amphibians. The plant body is commonly differentiated to form stem and leaf life life leaf like structures. अब क्या चीज़ थी कि हमने जो पहली क्लासिफिकेशन की कि भाई डिफरेंशिएटेड पार्ट्स हैं या नहीं है, तो जिसमें डिफरेंशिएटेड हैं, अब क्या किया था कि जो डिफरेंशिएटेड हैं उनके पास स्पेशल टिश्यूज़ हैं या नहीं है, तो हम डिफरेंशिएटेड में ही ये फर्दर क्लासिफिकेशन किया स्पेशल टिश्यूज़ वाली। तो क्योंकि थैलोफाइटा में डिफरेंशिएटेड नहीं था इसीलिए वहाँ पे वहीं पे ख़त्म हो गया। अब ब्रायोफाइटा में क्या है, डिफरेंशिएटेड है। अब डिफरेंशिएटेड के बाद हम क्या देखेंगे कि उसमें स्पेशल टिश्यूज़ है या नहीं है। तो there is no specialised tissue for conduction of water and other substances from one plant of the body to another, कि मतलब स्पेशल टिश्यूज़ जैसे कि जाइलम या फ्लोइम है वो टिश्यूज़ नहीं है, तो ये भी यहाँ पे ख़त्म हो गया। इसका फीचर सिर्फ क्या आ गया कि डिफ्रेंशिएटेड है लेकिन टिश्यूज़ स्पेशल टिश्यूज़ नहीं है। इसके एग्जाम्पल क्या है, मॉस या फिनेरिया एंड मर्केंटिया मर्चेंटिया, ठीक है। नेक्स्ट आता है टेरिडोफाइटा।
टेरिडोफाइटा क्या है? In this group the plant body is differentiated into roots, stem and leaves. अब पहला क्लासिफिकेशन आ गया कि डिफ्रेंशिएटेड होती है। अब डिफ्रेंशिएटेड है तो ही हम नेक्स्ट पे जाएंगे कि इसके स्पेशल टिश्यूज़ हैं या नहीं हैं। ठीक है, अब इसके स्पेशल टिश्यूज़ नहीं होंगे तो इसको तो हम क्या कह देंगे, ब्रायोफाइटा। लेकिन ये क्या है, टेरिडोफाइटा। इसमें हमें स्पेशल टिश्यूज़ देखने को मिलेंगे। It has special tissues, a specialized tissue for the conduction of water and other substances from one part of the plant body to another. इसमें हमें स्पेशलाइज्ड टिश्यूज देखने को मिलते हैं। इसके एग्जाम्पल्स क्या है, मार्सिलिया, फोन्स एंड हॉर्सटेल्स। अब जिन स्पेशलाइज्ड टिश्यूज़ हैं तो उसके बाद हमने थर्ड क्लासिफिकेशन क्या की थी कि हम क्या देखेंगे कि इनके पास सीड्स हैं या नहीं है, सीड्स बियर करते हैं या नहीं करते। The reproductive organs of plants in all these three groups are very inconspicuous and they are therefore called cryptogams और those with hidden reproductive organs. ठीक है, अब ये जो हमने देखी तीनों, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा, ठीक है, अभी तक इनमें क्या आया है, इनमें सिर्फ, अ, सेकंड क्लासिफिकेशन तक आई है कि थैलोफाइटा में क्या थी, नॉन डिफ्रेंशिएटेड है, ब्रायोफाइटा में डिफ्रेंशिएटेड है लेकिन टिश्यूज़ नहीं है, और टेरिडोफाइटा में डिफ्रेंशिएटेड है और टिश्यूज़ भी है। इतनी बात हुई। तो इनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं वो क्या हैं, हिडन हैं। मतलब रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हिडन होने का क्या मतलब है कि ये सीड्स बियर नहीं करते, तो इन इनको हम क्या कह देते हैं, क्रिप्टोग्राम्स। ठीक है, on the other hand plants with well differentiated reproductive parts that ultimately make seeds. अब जिनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एक्टिव होते हैं वो क्या करते हैं, वो सीड्स बियर करते हैं। तो सीड्स जो बियर करते हैं उनको क्या कहते हैं, फेनर, फेनेरोग्राम्स। ठीक है, जो सीड्स बियर नहीं करते उनको क्या कहते हैं, क्रिप्टोगैम्स, और जो सीड्स बियर करते हैं उनको क्या कहते हैं, phanerogams. Seeds are the result of sexual reproduction process. कि जैसे, अ, ह्यूमन बींग्स में या एनिमल्स में हमें देखने को मिलता है ना कि एक न्यू बॉर्न बेबी को बर्थ दिया जाता है, तो इसमें क्या होता है कि ये रिप्रोडक्शन प्रोसेस से सीड बियर होती है प्लांट्स में, तो वो जो सीड बियर हो रही है तो इनमें वो कौन से होते हैं, phanerogams. They consist of the embryo along with stored food which exists for the initial growth of the embryo during germination. अब उसमें क्या होता है, अब ये जो सीड बियर करते हैं उसमें क्या होता है, एक एम्ब्रियो होता है, उस एम्ब्रियो के साथ क्या होता है कि स्ट-, कुछ खाना स्टोर्ड भी होता है, स्टोर्ड फूड होता है, जिससे न्यूट्रिशन लेके वो एम्ब्रियो ग्रो कर पाएगा, right. This group is further classified. अब इसको भी, अब हमने क्या किया था, ये जो थर्ड है टेरिडोफाइटा तक तो नहीं है, सीड्स बियर नहीं करते, वो क्रिप्टोगैम्स हैं। उसके बाद इसके अलावा जो भी होंगे जिनमें सीड्स बियर करेंगे, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एक्टिव होंगे, वो फेनेरोगैम्स हैं और वो क्या करेंगे, उनमें एम्ब्रियो होता है, वो ग्रो करता है। अब सीड्स में भी हमने उसके बाद क्लासिफिकेशन क्या देखी थी कि जिनमें जो सीड्स बियर कर रहे हैं अब उन पे हमें फ्रूट्स देखने को मिलते हैं या नहीं देखने को मिलते। तो यहाँ पे भी फर्दर डिवीजन हो गया कि जिनके पास सीड्स हैं, सीड्स बियर कर रहे हैं, ठीक है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एक्टिव हैं, वो फ्रूट बियर कर रहे हैं, फ्रूट उन पे आ रहा है या नहीं आ रहा। तो इसको हम क्लासीफाई कैसे करेंगे, based on whether the seeds are naked और enclosed in fruits, giving us two groups, gymnosperms and angiosperms. कि जो हमें सीड्स देखने को मिल रही है उसमें फ्रूट है या फिर नहीं है, जिसको हमने क्या डिवाइड कर दिया, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स में, ठीक है। तो हमारी ये फोर्थ क्लासिफिकेशन हो गई किसमें, प्लांटी में, जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स। जिम्नोस्पर्म्स क्या होती है, ये क्या है, एक ग्रीक वर्ड से आया, दो ग्रीक वर्ड से बेसिकली, जिम्नो और स्पर्मा। जिम्नो मतलब नेकेड, नेकेड का क्या मतलब है कि वो सीड में कुछ नहीं है, खाली है, मतलब उसमें फ्रूट बियर, फ्रूट नहीं है उसके अंदर। और स्पर्म मतलब सीड, मतलब naked seed. The plants of this group bear naked seeds and usually perennial, evergreen and woody. मतलब कि इनके अंदर, अ, इस पे हमें फल देखने को नहीं मिलता, इस पे फल नहीं आता। इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं, देखो इसमें कौन कौन से आते हैं, जो पेरेनियल ट्रीज होते हैं, एवरग्रीन है, वुडी है, वो इसमें आ जाते हैं। और इनके एग्जाम्पल क्या है, पाइन, दियोदर, राइट। और एंजियोस्पर्म्स कौन से होंगे, ये भी ग्रीक वर्ड से, एंजियो मतलब means covered, seed covered, covered seed जो कि फ्रूट से कवर्ड है, ठीक है। These are also called flowering plants. हम कहते हैं ना कि एक प्लांट पे हम कैसे पता करते हैं कि हाँ इस पे, अ, अब, अ, जो भी हमने लगाया है वो ग्रो करेगा, कि जब उस पर फ्लावर आने लगता है, जब फूल आता है तो उसके बाद ही उस पर ग्रो देख, देखने को मिलता है, हमें ग्रोथ होती है, ठीक है। जो भी हमने वो क्रॉप या जो भी हमने लगाई है सीड जिसकी भी डाली है। The seeds develop inside an ovary which is modified to become a fruit. वही चीज़ है जैसे कि एक फीमेल में होता है ना कि, अ, हम अगर ह्यूमन बींग्स में देखें कि ओवरी में जो, अ, डेवलपमेंट होती है तो ये जो सीड है वो ओवरी में डेवलप होती है जो कि मॉडिफाई होके एक फ्रूट बन जाती है। Plant embryos in seeds have structures called cotyledons. अब प्लांट के एम्ब्रियोज में जो सीड्स होते हैं उनका कुछ एक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम उस स्ट्रक्चर को कॉटिलेडन्स कहते हैं। ये क्या है, इनको हम कॉटिलेडन्स क्या है, इनको सीड लीव्स कहते हैं। क्यों? Because in many instances they emerge and become green when the seed germinate. Seed leaves क्यों कहते हैं? क्योंकि ये क्या होता है, जब ये इमर्ज होते हैं, अ, मतलब जब सीड जर्मिनेट होती है तो ये ग्रीन हो जाते हैं, इमर्ज होके ग्रीनरी में, मतलब ग्रीन ग्रीन हो जाते हैं, हरे।
The angiosperms are divided into two groups on the basis of the number of cotyledons present in the seed. अब इसको भी हम डिवाइड कर सकते हैं कि कितने कॉटिलेडन्स उस सीड में प्रेजेंट हैं। Plants with seeds having a single cotyledon are called monocotyledons और मोनोकॉट्स, और plants with seeds having two cotyledons are called dicots. कि जिसमें एक ही कॉटिलेडन है, मतलब उसका स्ट्रक्चर जो है, जो लेयर है उसकी एक ही है, तो वो क्या है, मोनो, मोनोकॉट्स या मोनोकॉटिलेडनस, और जिसमें दो है वो डाइकॉट्स हो गई, राइट। ठीक है, तो ये है जिम्नोस्पर्म्स जिसमें कि सीड जो है वो नेकेड होती है, फ्रूट नहीं आता उस पर, और एंजियोस्पर्म्स जिस पे फ्रूट आता है, राइट। तो अब हम इसी प्लांटे का जो हमने देखा है हम इसको बेसिकली देखें तो सबसे पहली डिवीजन कि वेल डिफ-, वेल डिफ्रेंशिएटेड प्लांट के पार्ट्स हैं या नहीं हैं, जिनमें नहीं है वो कौन सा आ गया, थैलोफाइटा, और जिनमें है वो हमने कौन से लिए थे, मेनली कौन से थे, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। इसमें भी हमने क्या लिया, ब्रायोफाइटा, लेकिन डिफ्रेंशिएटेड में भी हमने पहले क्या लिया कि जिनके, अ, स्पेशलाइज्ड टिश्यू है या नहीं है, तो जिनके स्पेशलाइज्ड टिश्यू या फिर वैस्कुलर टिश्यू नहीं है वो है ब्रायोफाइटा, और जिसके टिश्यू हैं उसमें फिर हम फर्दर थर्ड डिवीजन करेंगे पहले कि वो सीड बियर करते हैं या नहीं करते, सीड प्रोड्यूस करते हैं या नहीं। तो सीड प्रोड्यूस नहीं करते, डिफ्रेंशिएटेड है, स्पेशलाइज्ड टिश्यू है, लेकिन सीड बियर नहीं करते, टेरिडोफाइटा। फिर जो सीड बियर करते हैं उनको क्या कहते हैं, फेनेरोगैम्स, उसको भी हमने डिवाइड कर दिया, नेकेड सीड मतलब जिम्नोस्पर्म्स, और बियर इनसाइड फ्रूट मतलब उसमें seed, bear seed inside fruits, ठीक है, फ्रूट होता है उसको हम क्या कहते हैं, एंजियोस्पर्म्स। उसको भी हमने एंजियोस्पर्म को डिवाइड किया था कि उसमें जो कॉटिलेडन्स हैं वो सिंगल होता है तो मोनोकॉट है, और डबल होता है, दो हमें कॉटिलेडन्स देखने को मिलते हैं तो वो डाइकॉट है। ये पूरा हमारा क्या है, प्लांटी, प्लांटी किंगडम को हमने डिवाइड कर दिया उसके बेसिस पे, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे हमने उसमें चार क्लासिफिकेशन ली और उन चार क्लासिफिकेशन पे हमने इसको पूरा का पूरा डिवाइड कर दिया, पूरे जितने भी प्लांट्स, प्लांट के ग्रुप्स को हर, अ, कैटेगरी में, ठीक है। तो ये था हमारा प्लांटी किंगडम। सो, इतना रीड कर लीजिएगा, आई होप समझ में आया होगा आपको। मैंने बहुत सिंपलिस्टिक तरीके से समझाने की कोशिश की है, अदरवाइज़ ये थोड़ा सा बोरिंग हो जाता, बट स्टिल, अ, एक बार चैप्टर रीड कर लीजिएगा, नहीं समझ में आता है फिर भी तो आप पूछ सकते हैं। और, आ, अभी तक के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट हमारा एनिमेलिया किंगडम है। एनिमेलिया किंगडम बड़ा भी है थोड़ा सा, एनिमेलिया किंगडम के बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Till then thank you so much, have a great day ahead, जय हिंद।